संभल मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ की महत्वा कांग्शी गंगा यात्रा तीसरे दिन संभल के गुननावर में पहुँची यहां गंगा यात्रा का भव्य स्वागत किया गया कारिक्रम में मुख्य अतितियों को सुनने के लिए कई हजार की संख्या में लोग पहुँचे आपको बता दें कि 27 जनवरी को बिजनौर से शुरू हुई गंगा यात्रा आज बुलंच शहर के नरोरा से होते हुए संभल जिले के गुननावर पहुची यात्रा में केंद्रिय के प्रेयटन मंत्री प्रहलाद पटेल यूपी सरकार के मंत्री सुरेश खन्ना और सुरेश राना के अलावा राज्य मंत्री गुलाब देवी बदाईयों के सांसा डॉक्टर संग मित्र मौर्य वा गुननौर के विधायक अजीत कुमार राजु यादव सही तमाम नेतागं इस दोरान गंगायात्रा का जगा जगा भवी स्वागत किया गया नकाशा ग्राउड में बने जिनशबह स्थल को भवے तरीके से सचाया गया था पहुंचे सभी अतितियों का भविस्वागत किया गया। स्कूली बच्चों ने सांस्क्रितिक कारिकरम प्रस्तुत किये वह उक्त मंत्री बने। मा गंगा को साफ और स्वच बनानी की उपस्तिती जंसमु से शपत दिलाते हुए कहा कि हमें गंगा को स्वच और निर्मल बनाना है। गंगा को कभी भी गंदा नहीं करना है। अपने संबोधन ने केंद्रिय मंत्री प्रहलाद पटेल और सुरेश खन्ना ने केंद्र और प्रदेश सरकार की गंगा योजना की खुले मंच से तारीफ करते हुए कहा है हमारी संस्कृति में गंगा का विशेश इसलिए हम चाहते हैं सब्सक्राइब को जितने भी परेटन यहां परिस्थाल हैं उसको आर्थिक शाहता नहीं मैं तो गंगा और गुड़नोर की जंता को नमन करूंगा वो भाके साली है आज मोजी जुतावी और युकिभी का अभागत करूंगा कि उनके कारण मुझे स्यात्रा में शामिल होने का मौका मिला है ट्राश्ते फर इस विपनीद मोशनम में भी क्या बच्चे बूरे क्या महिला है क्या किसी भी धर्म के लोग तमाम लोगोंने जो गंगा यात्रा आ का स्वागत किया है और जो आत्मी का अव्यक्ट की है प्रदान मंदिर के प्रति जो भरोषा लोगों का है, लिजना को जन्मर करता है, स्वक्ष लखना है, और अभी ने लखना है, वो जिस्ट उप्रूप से पुरा हुआ। प्रदान मंदिर के लोगों के लोगों के बहुत लंब सब्सक्राइब करने के लिए उसके बताया है, बहुत पानी मांगें, कल की मंदिर भी यहां मुझूद है, उदर क्या जाएंगें।